सबसे पहले आप स्टार्ट में जाके पाइथन, IDE, IDELE या फिर पाइथन इस पे क्लिक करें जैसे यह आप पाइथन शेल को उपन करेंगे कुछ इस तरह से आपको शेल दिखाई देगी और यह interactive mode है, program को run करने का, तो यह जो हम देख रहे हैं, just hello world का है, जिसमें मैं print कराना चाहरे हूँ, hello world तो आप उसके नीचे blue color में देख सकते हो, कि hello world print हो गया है जो next way है, वो scripted way होता है, इसमें आप क्या करेंगे, इसमें file पर जाएंगे, new file create करेंगे यह अपने new file create की, जो भी आप document बनाएंगे, उसको save कैसे करेंगे, save as यह scripting mode है, इसमें मैंने चूटा साफ, हमें just print कराना था, hello world world, तो हो hello world लिखा है मैंने, इसको आप save करोगे file land, dot py extension, py python का extension है, तो just आप इस तरह से उसको लिखोगे, और बस आपको यहाँ पर run करना है, run पर जाकर run module पर click करेंगे, तो यह देखिए, आपका as output, hello world लिखा आगया, तो यह था basic first program as a hello world हम कैसे print करते हैं,